hezbollah की तरफ से रविवार को इजरायली डिफेंस फोर्स के बेस कैंप पर हमला किया गया। इजरायली डिफेंस फोर्स पर hezbollah की तरफ से किए गए इस हमले में, जहां इजरायली डिफेंस फोर्स की तरफ से दिए गए आधिकारिक आंकड़ों में सात जवान जो हैं वो गंभीर रूप से घायल हुए हैं, तो वहीं चौदह लोगों को हल्की से गंभीर चोटें आई हैं। वहीं इजरायली मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो hezbollah के इस हमले में कुल सड़सठ लोग घायल हुए हैं। सबसे अहम बात यह रही कि hezbollah की तरफ से इजराइल पर हमला करने के लिए जिस ड्रोन का इस्तेमाल किया गया वो ड्रोन क्या है, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दरअसल hezbollah जिस तरीके से लगातार इजराइल पर हमला कर रहा है और रविवार को Mirsad-1 Drone से जिस तरीके से इजराइल पर hezbollah ने हमला किया, उसने ये दिखा दिया कि इजराइल इस बार एक खतरनाक देश से युद्ध लड़ रहा है, एक खतरनाक संगठन से युद्ध लड़ रहा है जिसके पास तमाम अत्याधुनिक उपकरण और सैन्य हथियार हैं। और यही बड़ी वजह है कि अब इजरायली डिफेंस फोर्स के लिए ये चुनौती है कि वो किस तरीके से hezbollah के ड्रोन से खुद को बचाएं। दरअसल इजरायली डिफेंस फोर्स की तरफ से जो हमला किया गया, जिसमें hezbollah ने Mirsad-1 Drone सिस्टम का इस्तेमाल किया। दरअसल ये Mirsad-1 Drone जो है वो hezbollah के बेड़े में साल 2003 से शामिल है और इसका इस्तेमाल लगातार इजरायली डिफेंस फोर्स के जो आयरन डोम सहित वो उपकरण हैं जिनसे वो दुश्मन देशों के हमले को रोकता है, उसे छकाने के लिए किया जाता है। जब रविवार को यह हमला किया गया तब भी hezbollah की तरफ से ताबड़तोड़ मिसाइल दागी गई और फिर अचानक से ये ड्रोन जो है वो रडार को छकाते हुए हमला करने में कामयाब रहा। अगर मैं इस Mirsad-1 Drone की बात करूं तो ये Mirsad-1 Drone जो है वो 40 किलोग्राम तक विस्फोटक को ले जाने में सक्षम है। वो एक बार में 120 किलोमीटर की रेंज तक के अपने टारगेट को हिट कर सकता है। इसके साथ ही साथ हवा में ये 3000 मीटर ऊपर तक जो है वो ऊंचाई में उड़ सकता है। आपको बता दूं कि hezbollah की तरफ से लगातार इस Mirsad-1 Drone का इस्तेमाल जो है वो किया जाता रहा है इजराइल पर हमला करने के लिए। और इन ड्रोन्स की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये ड्रोन्स जो है वो रडार्स को भी चकमा देने में काफ़ी उचित माने जाते हैं। इजराइल और लेबनान के बीच संघर्ष में जहां hezbollah लगातार एक तरफ हमलों का सामना कर रहा है और बेरूत में लगातार इजरायली डिफेंस फोर्स की तरफ से हमले बोले जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ hezbollah भी लगातार रह रहकर इजराइल के तमाम बड़े शहरों पर और इसके साथ ही साथ इजराइल के रक्षा संयंत्रों और इजराइल के मिलिट्री ठिकानों पर हमला करने की कोशिश में लगा हुआ है। और ऐसे में इन ड्रोन्स के इस्तेमाल से ये बात जग जाहिर हो चुकी है कि वर्तमान समय में आधुनिक युद्ध में ड्रोन जो है वो कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं, जो इजराइल जैसे देश के मजबूत डिफेंस सिस्टम में भी सेंध लगाने में कामयाब हो रहे हैं। Mirsad-1 Drone के साथ साथ हिजबुल्लाह के पास ऐसे तमाम सैन्य उपकरण और अत्याधुनिक ड्रोन्स हैं जिसका इस्तेमाल आने वाले समय में वो इजराइल पर हमले के लिए कर सकता है। इस तरीके की तमाम वीडियोस लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप हमारे तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ज़रूर फॉलो कीजिए। ये वीडियो मैं चंदन भारद्वाज लेकर आपके सामने मौजूद था।